पूरे Bihar में एनडीए की हवा निकल चुकी है। 40 की 40 सीट इंडिया गठबंधन जीतेगी। कि एक भी काम उन्होंने 15 साल में Sitamarhi की जनता का किया। काफी एनर्जेटिक है, काम करने वाला है। 2009 में इसने काम काफी किया था, जनता को उस पर पूरा भरोसा है। गरीब जो जनता है वो मर रही है, पीस रही है।
नेपाल की सरहद से सटे Sitamarhi जिला में सियासत इसलिए तेज है क्योंकि मुख्यमंत्री nitish kumar ने बहुत पहले ही अपने उम्मीदवार की घोषणा की थी, लेकिन गठबंधन ने फिर से अर्जुन राय पर भरोसा किया और Sitamarhi में उन्हें उम्मीदवार बना दिया। आरजेडी के जितने भी गठबंधन के जितने भी नेता हैं वो यहाँ कैंप कर रहे हैं और जमीनी स्तर पर लोगों से मुलाकात कर रहे हैं। वो कह रहे हैं कि संविधान बचाने की लड़ाई है, इसलिए आप महागठबंधन के उम्मीदवार को वोट करिए। आरजेडी के सीनियर नेता पूर्व विधायक सैयद अबू दोजाना भी कैंप लगा कर लोगों से मिलजुल रहे हैं। हालात अच्छे हैं या एनडीए की हवा जो लहर वो लोग दावा कर रहे हैं उस जैसा है? क्या लग रहा है आपको अपने लोगों को इकट्ठा कर?
पूरे Bihar में एनडीए की हवा निकल चुकी है, अब इंडिया की हवा चल रही है। और दो, दो चरण आपने देखा क्लीन हम लोग स्वीप हो रहे हैं, अब तीसरे चरण की हमारी है। और Sitamarhi में जिस तरह से अवाम में जोश है इंडिया गठबंधन पे, कि हमें लगता है कि ये हवा जो चली है तो हमको लगता है कि 40 की 40 सीट इंडिया गठबंधन जीतेगी।
जी।
और Sitamarhi में तो काफी वोट से जीतेंगे, लगभग 3-4 लाख वोट से हम लोग Sitamarhi में इंडिया गठबंधन के अर्जुन राय जीतेंगे।
नहीं, आप लंबे समय से यहाँ राजनीति से जुड़े हुए कार्यकर्ताओं से मुलाकात, लालू जी का संदेश लेकर के, तेजस्वी का संदेश लेकर के जा रहे हैं, लेकिन जो अपोजिट उम्मीदवार है उन्होंने कहा कि आप हमको एक बार मौका दीजिए, जबकि अर्जुन राय ने कहा कि हमको मौका इसलिए दीजिए कि कुछ काम ऐसे अधूरे रह गए हैं जिसको पूरा करना है। लोगों की जो मोहब्बत है, जो सियासी प्यार होता है, वो उमड़ रहा है।
देखिए, Sitamarhi की जनता जो एनडीए, एनडीए के, ये एनडीए गठबंधन के जो प्रत्याशी हैं, यहाँ 15 साल से यहाँ की जनता उनको मौका दी हुई है और खासकर अभी एमएलसी भी हैं। क्या वो बता देंगे कि एक भी काम उन्होंने 15 साल में Sitamarhi की जनता का किया? उनको तो मौका दिया ही यहाँ की जनता ने और जनता ने देख भी लिया। लेकिन इंडिया गठबंधन का जो कैंडिडेट है काफी एनर्जेटिक है, काम करने वाला है। 2009 में इसने काम काफी किया था, जनता को उस पर पूरा भरोसा है और जनता भरोसा कर रही है, इसलिए 2024 में भारी मतों से Sitamarhi की जनता जिता के भेजेगी।
तेजस्वी प्रसाद यादव का जो जोर रहता है वो ज्यादातर महँगाई, बेरोजगारी और सबसे ज्यादा मसला नौकरी को लेकर के है। यहाँ के युवा भी उस बात पर तवज्जो दे रहे हैं कि तेजस्वी जो वादा कर रहे हैं कि सत्रह साल बनाम सत्रह महीने की लड़ाई का मसला है, ये भी इसमें है, प्रभाव पड़ेगा इसका?
बहुत ज्यादा प्रभाव पड़ेगा। आप देखिए, 17 महीने में हम लोगों ने पाँच सौ, ए, पाँच लाख लोगों की नौकरी दी है ना, और 17 साल में इन लोगों ने एक नौकरी नहीं दी।
और महंगाई जहाँ तक है, आप देख रहे हैं कि 10 साल में महंगाई चरम सीमा पर पहुंच गई। जब यूपीए गवर्नमेंट थी उस पर चालीस रुपए डीजल था, पचास रुपए पेट्रोल था। आज देख लीजिए कि महंगाई क्या हाल है, पेट्रोल कहाँ हो गया, डीजल कहाँ हो गया। आप गैस सिलेंडर हमने दो सौ चालीस रुपए से शुरू की थी, आज इन्होंने कर दिया है ग्यारह सौ रुपये सिलेंडर। आप देख लीजिए कड़वा तेल जो आदमी की रोजमर्रे की इस्तेमाल की चीज़ कितनी महंगी हो गई है। और जो बेचारे जो गरीब जो जनता है वो मर रही है, पीस रही है, रोज कमाती है और उसको बाद जो खानेदारी के लिए जो सामान डेली जो रोजमर्रे की चीज़ जो है, पेट तो है, पेट तो मानेगा नहीं बेचारे को, काम नौकरी तो मिल नहीं रहा है, काम करके आते हैं दिहाड़ी पे और उसके बाद वो जो पैसा है बचता नहीं उनको, न कि बच्चों को पढ़ा नहीं सकते हैं।
वो कह रहे हैं कि नीतीश का विकास है, आप कह रहे हैं कि तेजस्वी का विश्वास है, तो उम्मीदवार आपके जो हैं और आप लोग एकदम क्लियर हैं कि हाँ भाई लड़ाई नहीं है या टफ मुकाबला होने की संभावना है?
मुकाबला है ही नहीं है यहाँ पे। यहाँ पे Sitamarhi में कोई मुकाबला नहीं है। इंडिया गठबंधन का कैंडिडेट जीत रहा है, इसलिए कि जो कैंडिडेट एनडीए के जो कैंडिडेट है उनको जनता जान चुकी है और अच्छी तरह से, इसलिए कि उनको तीन बार उन्होंने जीते हुए एमएलसी में, और उन्होंने क्या किया, एक आध एविडेंस बता दें Sitamarhi के लिए।
चैलेंज दे रहे हैं आप लोग।
एकदम एक भी एविडेंस बता दें, किसी इलाके में एक ईटा भी लगा हो। तो ऐसे उम्मीदवार पे जनता भरोसा नहीं कर रही है और इंडिया गठबंधन के उम्मीदवार पे भरोसा कर रही है।
चलिए, तो ये सैयद अबू दुजाना थे, ये बहुत आश्वस्त है। उनका कहना है कि तेजस्वी प्रसाद यादव के विकास की जो यात्रा, नौकरी को लेकर के जो उस तरह से उन्होंने वादे किए थे और मुख्यमंत्री न रहते हुए भी उन्होंने पाँच लाख लोगों को रोजगार दिया और खासतौर से यहाँ जो उम्मीदवार हैं उनको लेकर के ये कह रहे हैं कि एनडीए के उम्मीदवार हमारे उम्मीदवार से कमजोर इसलिए पड़ रहे हैं कि जनता से संपर्क कम रहा, विकास का जो काम था वो कम किया, जबकि अर्जुन राय पहले भी विकास किया था और इस बार लोगों का भारी समर्थन मिल रहा है। सहयोगी तनवीर आलम के साथ सीमा बख्तर, headlines Bihar, Sitamarhi.